के सेशन का क्या इंपॉर्टेंस है दोस्तों, मैं आप सभी से रिक्वेस्ट ये करूँगा कि जितने लोग बाकी हैं, अभी भी जितने लोग हमारे साथ नहीं जुड़ पाए हैं जूम के ऊपर या फेसबुक के ऊपर, दोस्तों मैं आपको बता दूँ कि हमारा यह सेशन ऑलरेडी फेसबुक के ऊपर लाइव हो चुका है दोस्तों। तो सबसे पहले आप इनवाइट करिए सभी लोगों को जूम में ज्वाइन करने के लिए, और जो लोग जूम में ज्वाइन नहीं कर सकते हैं ऑब्वियसली वो लोग फेसबुक पेज पर ज्वाइन कर सकते हैं और फेसबुक पेज पर देख सकते हैं, राइट। सो ठीक आठ बजने वाला है, आठ बजने में एक मिनट बाकी है और maximum to maximum eight point zero five इस टाइम पर हम लोग अपना सेशन स्टार्ट करेंगे, यानी maximum to maximum five minutes हम लोग वेट करेंगे और उसके बाद जितने लोग हमारे साथ जुड़ जाएँगे, जितने दोस्त, जितने भाई, जितने बंधु, जितनी बहनें हमारे साथ जुड़ेंगे, उनको लेकर आज का ये business development strategy part two का हम लोग आगाज करेंगे, राइट। सो दोस्तों ये पाँच मिनट का वक्त बाकी है आपके पास। मैं आप सभी से रिक्वेस्ट करूँगा कि आप लोग, और देखिए यहाँ पर लिंक भी आ गया है, आप लोगों के चैट बॉक्स में लिंक आ गया है फेसबुक का। मैं रिक्वेस्ट करूँगा कि सभी लोग दो काम करें जल्दी से, अगले पाँच मिनट के अंदर दो काम जल्दी से करना है। सबसे पहला काम यह करना है कि अभी जूम का ये जो सेशन चल रहा है इसका एक स्क्रीनशॉट लीजिए और जितने व्हाट्सएप ग्रुप्स हैं उन सारे व्हाट्सएप ग्रुप में भेज दीजिए ताकि ज्यादा से ज्यादा डिस्ट्रीब्यूटर, ज्यादा से ज्यादा साथी हमारे इस सेशन में ज्वाइन कर सके। That is part number one. पहला फोटो लेकर सारे व्हाट्सएप ग्रुप में भेजिए। और दूसरा, आपके चैट बॉक्स में देखिए फेसबुक पेज का एक लिंक गया होगा, उस लिंक को भी हर जगह पोस्ट कर दीजिए। सबसे पहले आप अपने वॉल पे पोस्ट करिए, अपने फेसबुक पेज पर पहले उसको जाकर पोस्ट करिए और ऑब्वियसली जितने व्हाट्सएप ग्रुप हैं उन ग्रुप में भी पोस्ट करिए ताकि जिसको जहाँ से सुविधा हो वहाँ से इस सेशन को अटेंड कर सके दोस्तों। और आप सब तो जानते ही हैं कि एट फाइव पर जब ये सेशन स्टार्ट हो जाएगा उसके बाद हम लोग किसी को इसमें अलाउ नहीं कर सकते, किसी का भी एंट्री नहीं हो सकता। एट फाइव पे वेटिंग रूम ऑन हो जाएगा और उसके बाद अगर कोई चाहे भी तो भी ज्वाइन नहीं कर सकता। ये इतना इंपॉर्टेंट सेशन है। I am very very sure दोस्तों आप इसको समझते हैं, इसीलिए कोई भी साथी मिस ना हो जाए। जल्दी से आप इसका एक क्लिक करके फोटो क्लिक करिए, सारे व्हाट्सएप ग्रुप में भेजिए और जो लिंक आपके पास गया है हमारे फेसबुक पेज का, कीवा काइपो इंडस्ट्रीज प्राइवेट लिमिटेड के फेसबुक पेज का, उस पेज को आप पहले अपने वॉल में शेयर करिए और उसके बाद हर एक जगह शेयर कर दीजिए जहाँ आपके प्रोस्पेक्ट हैं, जहाँ पर आपके डिस्ट्रीब्यूटर हैं, जहाँ पर आपके बिजनेस एसोसिएट्स हैं, राइट। क्योंकि मैं आपसे वादा करूँ दोस्तों, आज का सेशन बहुत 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 शानदार होने वाला है और मैं भी इसको अपने पेज पर शेयर कर देता हूं। Just give me one minute, आप लोग भी इसको करिए दोस्तों, तब तक मैं भी इसको अपने पेज से शेयर कर देता हूं और उसके बाद फिर आज का हम लोग ये धमाकेदार जबरदस्त सेशन का हम लोग आगाज करेंगे। बहुत ही शानदार सेशन होने वाला है दोस्तों, हम लोग इसको नेक्स्ट लेवल पर ले जाएँगे। पिछले दिन ऐसा मानिए जहाँ पर मैंने छोड़ा था, आज वहीं से इसकी स्टार्टिंग मैं करूँगा, राइट। सो बहुत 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 कमाल का ये सेशन होने वाला है।
मैंने तो अपने वॉल पर पोस्ट कर दिया दोस्तों, होपफुली आप लोग भी इसको कर चुके होंगे। बस अगले दो मिनट के अंदर हम लोग ये सेशन स्टार्ट करने वाले हैं और हम लोग business development strategy part two आज करने वाले हैं दोस्तों। ग्रेट दोस्तों, इससे पहले कि हम लोग सेशन को स्टार्ट करें और दो मिनट के अंदर मैं आप सभी से पूछना चाहता हूँ कि हमारे जितने साथी हैं, हमारे जितने दोस्त हैं, हमारे जितने भाई, हमारे जितनी बहनें हैं, जितने लोग आज इस वेबिनार में ज्वाइन ऑलरेडी हो चुके हैं दोस्तों, प्लीज़ जल्दी से कमेंट करके बताइए कि आप इंडिया के किस पार्ट से आप बिलोंग करते हैं, राइट right? आप कहाँ से हैं दोस्तों? यस, जबलपुर का नाम पहले आ गया, सबसे पहले वेस्ट बंगाल का नाम आ गया, उड़ीसा का नाम आ गया। वेरी गुड वेरी गुड, जल्दी जल्दी टाइप करिए। आसाम गुवाहाटी आ गया, क्या बात है। बिहार, ऑब्वियसली बिहार से बहुत सारे लोग जुड़े हुए हैं, वेस्ट बंगाल से बहुत सारे लोग जुड़े हुए हैं। मैं देखना चाहता हूँ हरियाणा से बहुत सारे लोग हैं, आप सभी का बहुत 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 स्वागत है दोस्तों। सोमनाथ से बहुत सारे लोग जुड़े हुए हैं, मैं सबका स्वागत करता हूँ। उड़ीसा कटक से बहुत सारे लोग जुड़े हुए हैं, मैं सबका, जयपुर से लोग जुड़े हुए हैं, मैं सबका स्वागत करता हूँ दोस्तों। महाराष्ट्र से लोग जुड़े हुए हैं, मैं आप सबका हार्दिक स्वागत अभिनंदन करता हूँ दोस्तों। वेस्ट बंगाल से बहुत सारे लोग हैं, कटिहार बिहार से बहुत सारे लोग हैं, मैं सबका स्वागत करता हूँ, अभिनंदन करता हूँ दोस्तों। उड़ीसा बारगढ़ से, तमिलनाडु से, ऑल ओवर इंडिया तकरीबन एक जगह इकट्ठा हो गया। अमरावती महाराष्ट्र से बहुत सारे लोग हैं, गुजरात से बहुत सारे लोग हैं, यानी कि हर जगह से, जबलपुर मध्य प्रदेश से बहुत सारे लोग हैं, सोनीपत हरियाणा से बहुत सारे लोग हैं। मैं सभी लोगों का हार्दिक स्वागत करता हूं दोस्तों, अभिनंदन करता हूं। झारखंड से लोग हैं, वाराणसी से लोग हैं, क्या बात है, क्या बात है, बहुत शानदार। महाराष्ट्र से हैं बहुत सारे लोग। सो ऑल ओवर इंडिया से सारे के सारे लोग एक मंच पर आ चुके हैं दोस्तों, और उस मंच का नाम है Keva Kaipo industries private limited. Yes दोस्तों, और आज का ये सेशन अगले एक मिनट के अंदर हम लोग स्टार्ट करने वाले हैं। Very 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 good morning to all of you जितने लोग लेट से जुड़े हैं दोस्तों। और आज का सेशन मैं आपसे वादा करूँ कि बहुत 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 शानदार होने वाला है, नेक्स्ट लेवल में ले जाएँगे। मुझे पता है पिछला वाला जो सेशन है, आप में से कितने लोग पिछले वाले सेशन को अटेंड किए थे? Business development strategy part one किसने किसने अटेंड किया था? Type I in the chat box, type I in the chat box my dear friend. जितने लोगों ने Business Development Strategy मेरा सेशन पार्ट वन अटेंड किया था, type I in the chat box. Wonderful, बाढ़ सी आ गई है। बहुत सारे लोगों ने उस सेशन को अटेंड किया था, बहुत सारे लोगों ने उस सेशन को अटेंड किया था दोस्तों, बहुत सारे लोगों ने उस सेशन को अटेंड किया था दोस्तों। जितने लोगों ने अटेंड किया था, मैं अगर आपसे पूछूँ कि अगर वन वर्ड में उस सेशन को आपको बताना हो कि कैसा था वो सेशन, तो वो वर्ड क्या होगा? कैसा लगा था आप लोग को business development strategy part one? एक वर्ड में आपको बताना है, एक वर्ड में बताना है। और मैं बहुत सारे आंसर्स यहाँ पर देख पा रहा हूँ दोस्तों। ए वन कोई कह रहा, सुरेंद्र राठौड़ सर कह रहे हैं thank you sir, lovely. Chiranjeev ji कह रहे हैं फैंटास्टिक, अंशु जैन जी कह रहे हैं एक्सेलेंट, अनस्टॉपेबल ग्रुप के लीडर्स कह रहे हैं हॉट पपनीता पात्रा जी कह रहे हैं, ज़बरदस्त thank you so very much my dear friend thank you so very much A one बहुत सारे आपके और आपके इसी मोटिवेशन की वजह से हम लोग एक्साइटेड होते हैं दोस्तों और अपना बेस्ट परफॉर्म कर सकते हैं। इसके साथ ही 500 का नंबर हम लोगों ने क्रॉस कर लिया दोस्तों, लेकिन आज हम लोग को 800 जाना है, याद रखिएगा। 800 का नंबर क्रॉस करना है, वही मेरे लिए मोटिवेशन होगा। दूसरा क्वेश्चन कि दोस्तों आप में से कितने लोग हैं जो कि business development strategy part one attend नहीं कर पाए थे डायरेक्टली आज के सेशन में, यानी business development strategy part two को ज्वाइन कर रहे हैं। अब वो लोग आई लिखेंगे। जितने लोग ये सेशन को पहली बार देख रहे हैं business development strategy part one नहीं देखे हैं, डायरेक्टली Part: 2 में आए हैं, अब वो लोग आई लिखेंगे। मैं देखना चाहता हूं कितने लोग नए हैं, कितने लोग आज के सेशन में बिल्कुल नए तरीके से इसको देख रहे हैं दोस्तों। तो इसमें भी बहुत सारे लोग हैं, बहुत सारे लोग हैं दोस्तों। मैं जितने लोग नए आज इस सेशन में जुड़ रहे हैं दोस्तों, मैं आप सबसे वादा करता हूं, आप सबसे प्रॉमिस करता हूं, ये सेशन बहुत शानदार होने वाला है। लेकिन ये Part: 2 है। Part: 2 को बहुत अच्छे से समझने के लिए आपको सबसे पहले Part: 1 देखना पड़ेगा, राइट? Part: 1 आपको कहां मिलेगा? ऑब्वियस सी बात है, Part: 1 के लिए आपको जाना पड़ेगा Keva Kaipo industries private limited के फेसबुक पेज पर। उस पेज पर इसका रिकॉर्डिंग आपको उपलब्ध मिलेगा दोस्तों। और साथ साथ में thanks to the management इसके रिकॉर्डिंग को वीडियो के फॉर्मेट में हमारा जो यूट्यूब चैनल है Keva Kaipo इंडस्ट्रीज का, उस चैनल पे भी पार्ट पार्ट करके इसको आपको दिया जा रहा है दोस्तों। सो उसको भी आप सर्कुलेट करके अपने सारे Team मेंबर्स को हेल्प कर सकते हैं, सहयोग कर सकते हैं। ऑलराइट, सो 8-5 ऑलरेडी हो चुका है दोस्तों। आइए हम लोग आज के इस सेशन का आगाज करते हैं, शुरुआत करते हैं। मैं प्रेजेंटेशन में आपको लेके चलता हूं और आपको पता है जब मैं प्रेजेंटेशन में जाता हूं आपको क्या लिखना होता है। यस, जब मैं प्रेजेंटेशन में जाता हूं आपको क्या लिखना होता है, जल्दी से लिखकर बताएं दोस्तों। अब मैं स्ट्रेट अवे अपना सेशन स्टार्ट करता हूं दोस्तों, और मैं आपसे वादा करता हूं कि अगला, अगला 40 से 45 मिनट का जो सेशन होगा वो ट्रस्ट मी माइंड ब्लोइंग होने वाला है। बहुत शानदार हम लोग का ये सेशन होने वाला है दोस्तों। तो सबसे पहले तो मैं Keva Kaipo industries private limited की तरफ से मैं DN Pradhan, national trainer, MLM coach, आप सभी लोगों का हार्दिक स्वागत करता हूं दोस्तों, अभिनंदन करता हूं। क्या आप लोगों को मेरा स्क्रीन दिख रहा है? शायद नहीं दिख रहा होगा। Just give me 1 minute, let me share the screen, let me share the screen my dear friends, 1 second. Okay, so here we go, 1 second, yes. Alright, so क्या आप सभी लोग स्क्रीन देख पा रहे हैं दोस्तों? Type yes in the chat box, जल्दी से लिख दीजिए। और मैं वापस से आप सभी लोगों का बहुत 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 हार्दिक अभिनंदन करता हूं, वंदन करता हूं, स्वागत करता हूं दोस्तों आज के इस सेशन में। और जैसा कि मैंने बताया कि यह Business Development Strategy का Part: 2 होने वाला है।
आप में से जितने लोग Business Development Strategy Part 1 के मेंबर थे, वो लोग देखे थे दोस्तों उस सेशन को। आप सबको पता है कि उस सेशन में बहुत शानदार तरीके से हम लोगों ने सबसे पहले तो वहाँ पे डिस्कशन किया था कि हम लोगों को प्लान की बात करनी है, लेकिन स्टार्ट करना है प्रोडक्ट से, राइट। मैंने वहाँ गुरु मंत्रा दिया था कि begin with product not plan, और उसके बाद मैंने 10 कारण आप लोगों को दिए थे कि क्यों आपको प्रोडक्ट से हर एक डिस्ट्रीब्यूटर की शुरुआत करानी चाहिए, प्लान बाद में आएगा, पहले प्रोडक्ट से आपको जर्नी को स्टार्ट करना है। 10 कारण मैंने दिया था, आप नहीं उसको सुने थे, नहीं देखे थे तो जरूर देखिएगा दोस्तों। उसके बाद हम लोगों ने बात किया था कि वो कौन सा प्रोडक्ट होगा। कीवा के पास तो वर्ल्ड क्लास स्टैंडर्ड के साढ़े पांच सौ से ज्यादा प्रोडक्ट है दोस्तों, सभी प्रोडक्ट को लेकर तो काम नहीं कर पाएँगे, तो उसमें से हम लोगों ने चुना था एक खास प्रोडक्ट को जिसकी बहुत सारी खासियत को मैंने आपको बताया था दोस्तों। यस, वो प्रोडक्ट का नाम था Keva ancient mineral drop, K A M D। और उसके बाद फिर मैंने 10 कारण आपको बताए थे कि क्यों के ए एम डी को चुनना है, क्यों केवा एंशिएंट मिनरल ड्रॉप को ही चुनना है, उसको चुनने से किस तरह से आपका बिजनेस बढ़ता चला जाएगा। और फाइनली मैंने आपको बताया था कि मात्र एक प्रोडक्ट से, यस मात्र एक प्रोडक्ट से, यानी सिर्फ के ए एम डी का यूज करके किस तरह से कोई भी डिस्ट्रीब्यूटर, दोस्त, भाई, बंधु, कोई भी बहनें, हमारी सारे लोग क्या कर सकते हैं, चेयरमैन तक जा सकते हैं दोस्तों। तो मुझे पता है वो सेशन बहुत शानदार रहा था, आप नहीं देखे होंगे तो उसको देखिएगा। आज मैं आपको इसके Part 2 की तरफ लेकर चलता हूं। Are you guys ready and excited for Part 2? अगर आप रेडी एंड एक्साइटेड हैं, type ready and excited in the chat box. Type ready and excited. 500 से 600 की तरफ हम लोग बढ़ रहे हैं दोस्तों, तकरीबन 600 लोग हमारे साथ जुड़ चुके हैं, लेकिन नंबर को हम लोग को बढ़ाना है। जल्दी से आप टाइप कर दीजिए रेडी एंड एक्साइटेड, और मैं आपको लेके चलता हूं दोस्तों आज के इस सेशन में मैं आज की शुरुआत करने वाला हूं। Let's begin with 2 success sutras. Yes दोस्तों, आज के इस सेशन में मैं आप लोगों को बताने वाला हूं दो जबरदस्त सूत्रा, दो सक्सेस सूत्रा, और इन दो सूत्रास को अगर आपने फॉलो कर लिया, इन दो बातों को अगर आपने मान लिया ना, कोई आपको रोक नहीं सकता दोस्तों सफल होने से। मैं ये लिखित तौर पे आपको दे सकता हूं, राइट। सो आइए हम लोग बात करते हैं कि ये दो सक्सेस सूत्रा क्या है। और मैं फिर से बताऊं दोस्तों, मैं फिर से बताऊं, इस बात को बड़े ध्यान से समझिएगा। क्या सफलता पाना बहुत आसान है? देखिए दोस्तों, मैं अक्सर अपने सेशन में ये क्वेश्चन करता हूं कि बताइए कितने लोग सफल होना चाहते हैं, तो पूरा हॉल में सभी लोग हाथ उठा लेते हैं कि सफल सभी होना चाहते हैं। लेकिन फिर मैं दूसरा सवाल करता हूं कि सफल तो सब होना चाहते हैं, लेकिन क्या सभी लोग सफल हो जाते हैं? और यहाँ पे बहुत कम लोगों का हाथ उठता है। जवाब ये होता है कि नहीं सर, सफल होना तो चाहते सब हैं, लेकिन सफल सभी हो नहीं पाते हैं। क्या आप लोग मेरे साथ हैं दोस्तों?
सभी सफल होना चाहता है। कौन इस दुनिया में असफल होना चाहता है? कोई असफल होना नहीं चाहता, सब सफल होना चाहते हैं, लेकिन सभी लोग सफल हो नहीं पाते दोस्तों, क्योंकि सफलता के लिए कुछ ऐसे काम करने पड़ते हैं जो आपको सफलता की तरफ ले जाए, और वो काम इतने आसान नहीं होते हैं, राइट? और जो उन कठिन कामों को करता है या करते चला जाता है वो सफल हो जाता है। आज ऐसे ही दो सूत्रास का मैं आपसे डिस्कशन करने वाला हूं, और ऑब्वियस सी बात है, ट्रस्ट मी, ये सेशन बहुत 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 इंपॉर्टेंट होने वाला है। जब तक ये खत्म नहीं होता आप समझ नहीं सकते मैं क्या क्या चीज बताने वाला हूं, बट मैं प्रॉमिस करूंगा आज का सेशन बहुत इंपॉर्टेंट होगा। तो ये टू सक्सेस सूत्रास में क्या है दोस्तों, इससे पहले कि मैं ये सेशन को आगे बढ़ाऊं और सूत्रास की बात करूं, आप लोग को एक डिस्क्लेमर देता हूं कि ये सुनने में थोड़ा अजीब भी लग सकता है। जिन बातों का मैं जिक्र करने वाला हूं सुनने में थोड़ा अजीब भी लग सकता है। ऐसा भी हो सकता है कि आप पहली बार इस तरह का बात सुन रहे हो और एक ट्रेनर की तरफ से ये बातें सुन रहे हैं, कई बार ये अजीब लगता है, लेकिन मुझे लगता है मैं अपने एक्सपीरियंस से, अपने नॉलेज से ये जानता हूं कि ये सारे रास्ते से ही सफलता आपको मिल सकती है। Are you guys ready for it? Let's go ahead my dear friend. और पहला जो सक्सेस सूत्र है, success sutra number one, success sutra number one, मैं इसको कहता हूं get out of motivation trap. मुझे पता है दोस्तों, जितने आप लोग हैं, जितने लोग हमारे मेंबर यहाँ पे ज्वाइंट है, 620 लोग के आसपास मैं यहाँ पे देख पा रहा हूं, ये सारे सीरियस मेंबर्स हैं दोस्तों। क्यों? क्योंकि अगर आप सीरियस नहीं होते तो सुबह 8 बजे उठकर इस सेशन को अटेंड करने के लिए इतनी बड़ी तादाद में नहीं आते। आप सारे लोग सीरियस हैं। याद रखिएगा दोस्तों, ये सुनने का सेशन है ही नहीं, ये सारा चीज नोट डाउन करने का है, ताकि जो मेंबर नहीं आ पाए हैं आज किसी कारणवश उनको आप बता सकें। इसीलिए इन चीजों को नोट डाउन जरूर करिएगा। Success sutra part one, success sutra number one में मैंने क्या लिखा है, get out of motivation trap. आप सोच रहे हो कि सर ये क्या बोल दिया आप, get out of motivation trap, यानी कि क्या मोटिवेशन एक ट्रैप है, क्या मोटिवेशन एक जाल है, क्या मोटिवेशन एक फंदा है, क्या मोटिवेशन में लोग फंस जाते हैं? The answer is yes. आपको सुनने में यह अजीब इसलिए लग सकता है दोस्तों, क्यों? क्योंकि मैं डीएन प्रधान, मैं भी एक मोटिवेशनल स्पीकर ही हूं। मेरे को सैलरी मिलता है मोटिवेशनल स्पीकर के तौर पर, लेकिन उसके बाद भी मैं आपको कहता हूं दोस्तों, get out of motivation trap. बड़े ध्यान से, बड़े प्यार से इस बात को समझिए कि मैं ऐसा क्यों कह रहा हूं दोस्तों। मैं ऐसा इसलिए कह रहा हूं क्यों? क्योंकि सफल वो इंसान होता नहीं है जो मोटिवेशन के ऊपर डिपेंड करके काम करता है। याद रखिएगा, मोटिवेशन के ऊपर डिपेंड होकर आप काम करेंगे तो आपको सफलता नहीं मिलेगी। क्यों? क्योंकि जिंदगी में बहुत सारे ऐसे दौर आएंगे दोस्तों जब कभी आप मोटिवेटेड हो जाएंगे, लेकिन फिर कभी दौर आएगा जब आप डीमोटिवेटेड हो जाएंगे। ऐसा होता है कि नहीं होता, आप लोग कमेंट करके बताइए दोस्तों। यस और नो मैं आपसे जानना चाहता हूं।
कभी कोई मोटिवेशनल स्पीकर आता है, वो जोश की बात करता है, वो दिल में आग जगाता है, मन में जोश जगाता है, विश्वास जगाता है और उसकी बातों को सुनकर हम लोग मोटिवेटेड हो जाते हैं। उस मोटिवेशन के आधार पर, उसको आधार बनाकर हम लोग काम करना शुरू करते हैं दोस्तों। लेकिन मन चाहा रिज़ल्ट जब नहीं मिलता है, मन चाहा हम लोग जैसा चाह रहे परिणाम, जब वो परिणाम नहीं मिलता है, हम लोग वापस डिमोटिवेटेड हो जाते हैं। ऐसा होता है यस और नो, जल्दी से कमेंट करके सभी लोग बताइएगा। साढ़े छह सौ लोग तकरीबन यहाँ पे हैं, सभी लोग बताएँगे ऐसा होता है कि नहीं। और फिर कुछ वक्त बीतता है वो डीमोटिवेशन में, फिर कोई हम जैसा मोटिवेटर आता है, वो एक दो टीका और लगाता है ना, वैक्सीन का और एक दो टीका लगाता है मोटिवेशन का, और फिर हम लोग चार्ज हो जाते हैं, मोटिवेटेड हो जाते हैं, सोचते हैं कि चलो अब तक जो हुआ सो हुआ, लेकिन अब तो छोड़ेंगे नहीं, अब तो जी जान लगा देंगे, अब तो अब तो हर एक रोम रोम से काम करेंगे, और फिर हम लोग जी जान लगाते हैं, फिर काम करते हैं कुछ दिन, लेकिन फिर ऑब्वियसली जैसा हम चाहते हैं वैसा रिजल्ट नहीं मिलने की वजह से फिर वापस हम लोग डिमोटिवेशन में आ जाते हैं। यानी ये मोटिवेशन से डीमोटिवेशन, डीमोटिवेशन से मोटिवेशन, मोटिवेशन से डीमोटिवेशन, ये जो एक साइकिल है ना, मैं इसको एक जाल कहता हूं दोस्तों। क्यों? क्योंकि जब आप मोटिवेटेड होंगे तो काम करेंगे, जब आप मोटिवेटेड नहीं होंगे तो काम नहीं करेंगे, लेकिन ऐसे काम करने से आपको सफलता नहीं मिल सकती है। अगर आप मेरे साथ हैं तो दोस्तों विथ you chat box में जरूर लिखिएगा। मैं आपसे कुछ एग्जांपल शेयर करना चाहता हूं, बड़े ध्यान से सुनिएगा, समझिएगा। सोचिए दोस्तों, बस छोटे से एग्जांपल से शुरू करते हैं हम लोग। सोचकर देखिए कि आपके लोकेलिटी में एक चाय की दुकान है। ये चाय की दुकान वाला कब दुकान खोलता होगा? जब वो मोटिवेटेड होगा तब दुकान खोलता होगा या हमेशा ही खोलता होगा? क्या ये दुकान वाला ऐसा कहता होगा क्या किसी दिन आप गए और देखे दुकान बंद, आपने पूछा कि भैया दुकान क्यों बंद है, तो वो क्या ऐसा बोल सकता है क्या कि आज मैं डीमोटिवेटेड था, आज मेरा मन नहीं कर रहा था इसीलिए दुकान नहीं खोला? ऐसा हो सकता है क्या? आप कमेंट करके बताइए। और जितने साथी हमारे फेसबुक में जुड़े हुए हैं, मैक्सिमम जगहों पे इसको शेयर करिएगा दोस्तों, और आप लोग भी कमेंट करिएगा। मैंने पहले भी कहा था, अब भी कह रहा हूं, मैं सारे के सारे कमेंट, सारे के सारे चैट बॉक्स में जितने मैसेजेस आते हैं सबको मैं पर्सनली पढ़ता हूं। सो प्लीज कमेंट करिएगा, सारे के सारे लोग जो जूम पे हैं वो भी और जो फेसबुक पे हैं वो भी। मैं दूसरा एग्जाम्पल पूछता हूं दोस्तों, सोच कर देखिए आपके एरिया में कोई बिजनेसमैन है, क्या वो बिजनेसमैन मोटिवेशन के आधार पर बिजनेस करता होगा? क्या उसका एक नियम होगा, एक हैबिट होगा, एक, एक सिस्टम होगा, एक डिसिप्लिन होगा? कैसा होगा सोचिए। क्या ऐसा वो बोल सकता है क्या कि आज मैं मोटिवेटेड था इसीलिए मैं आ गया, मोटिवेटेड जिस दिन मैं नहीं रहूंगा उस दिन मैं नहीं आऊंगा बिजनेस करने के लिए? ऐसा होता होगा क्या? सोचिए, हमारे ऑफिस की बात कर लेते हैं। हमारे ऑफिस में जितने हमारे जामाज, हमारे सारे प्लेयर्स हैं, हमारे सारे दोस्त हैं, जैसे ऑफिस की बात कर लें तो नीरज जी हैं, राहुल जी हैं, अवतार जी हैं, मोहित जी हैं, ये सारे जो हमारे टीम मेंबर्स हैं। आप किसी दिन Keva काइपो इंडस्ट्री हमारे लुधियाना ऑफिस में फोन किया, क्या कभी ऐसा हो सकता है कि कोई वहां का मेंबर बोले कि नहीं आज तो मैं डीमोटिवेटेड था इसीलिए मैं ऑफिस नहीं आया, काम पे नहीं आया, मैं जिस दिन मोटिवेटेड रहूंगा उस दिन काम पर जाऊंगा? ऐसा हो सकता है क्या? और ऐसा होगा तो क्या ये सही है क्या? सोचिए, खुद सोचिए।
क्या मोटिवेशन के आधार पर doctor Karan Goyal sir office जाते होंगे? यस और नो सोच कर देखिए। उनका सिस्टम होगा, डिसिप्लिन होगा, रूल्स होगा ऑफ़िस दिन, हर दिन जाने का, या जिस दिन मोटिवेटेड रहते होंगे सर उस दिन ऑफ़िस जाते होंगे, जिस दिन डिमोटिवेटेड होते होंगे ऑफ़िस नहीं जाते होंगे। क्या ऐसा सिस्टम होगा क्या? मैं आपसे पूछना चाहता हूँ, जितने लोग हमारे पास साढ़े छह सौ लोग करीब करीब यहाँ पे जुड़ चुके हैं, मैं आप सभी लोगों से पूछना चाहता हूँ दोस्तों, क्या लोग मोटिवेटेड जब होते होंगे तब ड्यूटी पे जाते होंगे या हमेशा ड्यूटी पे जाते होंगे? मैं आपसे पूछना चाहता हूँ, जल्दी से जवाब दीजिए। जब मोटिवेटेड होते होंगे तो, या ऑलवेज, ऑलवेज के लिए ए लिखिएगा, मोटिवेटेड के लिए एम लिखिएगा। मैं आप सभी से पूछना चाहता हूँ, मुझे पता है कि आपका जवाब क्या होगा दोस्तों। Always, yes, it's a system, it's a discipline, it's a rules. अगर आप मोटिवेशन के आधार पर सिर्फ़ काम करते हैं दोस्तों, सो मोटिवेटेड तो आदमी कुछ दिन ही रहेगा। दुनिया का जैसा रीति चाल है दोस्तों, ज्यादातर समय तो हम लोग डिमोटिवेटेड रहते हैं। क्यों? क्योंकि हमको मन चाहा परिणाम नहीं मिल पाता है। और ये दुनिया के लोग वैसे भी तो डायरेक्ट सेलिंग के प्रति नेगेटिव ही है, ज्यादातर लोगों से हमको ना सुनने को मिल जाता है, सो लोग अक्सर डिमोटिवेटेड हो जाते हैं। मैं आपको कहता हूं, इस मोटिवेशन और डिमोटिवेशन के जाल से, इस ट्रैप से, इस साइकिल से मैं चाहता हूं कि मेरे सारे दोस्त, मेरे सारे भाई, मेरे सारे बंधु इससे बाहर निकल जाएं। क्योंकि जिस दिन मोटिवेशन डिमोटिवेशन के इस चक्र से आप बाहर निकल जाएँगे ना, आपको सक्सेस होने से कोई नहीं रोक सकता दोस्तों। सोचिए, क्या कभी ऐसा होता होगा, क्या हम जो ट्रेनर्स हैं, क्या हमको कभी आपने डिमोटिवेटेड देखा? आप बताइए, जितने लोग साढ़े छह सौ लोग यहाँ पे हमारे साथ शामिल हैं, आप बहुत सारे मेरे प्रोग्राम देखे होंगे, क्या डीएन प्रधान को आपने कभी डिमोटिवेटेड देखा है? कभी उदास, कभी निराश, कभी रोते हुए, क्या आपने कभी देखा है? The answer would be no. लेकिन क्या हमारी ज़िंदगी में परेशानी नहीं आती होगी दोस्तों? सोच कर देखिए, क्या हमको तकलीफ़ नहीं होता होगा? क्या हमको दुख नहीं होता होगा? क्या हमको लोग ना नहीं बोलते होंगे? हमारी ज़िंदगी में भी तो परेशानियाँ हैं। क्यों? क्योंकि इंसान है तो परेशानियाँ हैं। हमारी ज़िंदगी में परेशानियाँ हैं दोस्तों, लेकिन हम लोग मोटिवेशन और डीमोटिवेशन के आधार पर काम नहीं करते हैं। हमारा ये काम है, इसीलिए हम इसको करते हैं दोस्तों। मैं आपसे कहना चाहता हूं, आपका बिज़नेस अगर मोटिवेशन पर टिका हुआ है, अगर अपलाइन मोटिवेशन देगा तब आप काम करेंगे, अगर कंपनी मोटिवेशन देगा यानी कि मे बी ऑफ़र देगा तब आप काम करेंगे, अगर ट्रेनर की तरफ़ से आपको मोटिवेशन मिलेगा तब आप काम करेंगे ना, आपका बिज़नेस डिपेंडेंट बिज़नेस हो जाएगा मोटिवेशन के ऊपर। जब मोटिवेशन मिलेगा आप काम करेंगे, जब मोटिवेशन नहीं मिलेगा आप काम नहीं करेंगे दोस्तों, और ऐसे सफलता नहीं मिल सकती। क्या आप लोग मेरे साथ हैं? अगर मेरे साथ हैं तो विथ यू लिखकर बताइए दोस्तों। अब मोटिवेशन नहीं तो क्या, मैं उसकी बात करूँगा। मोटिवेशन के आधार पर काम नहीं करना है तो कैसे काम करना, उसका सूत्र मैं दूँगा सूत्र नंबर टू में। मैंने आपसे प्रॉमिस किया आज दो सूत्र मैं आपको देने वाला हूं, लेकिन पहला सक्सेस का सूत्र क्या है, आपका बिज़नेस, आपका डायरेक्ट सेलिंग का ये जो बिज़नेस है, आपका जो जो Keva काइपो इंडस्ट्री का ये जो बिज़नेस है, ये मोटिवेशन पर टिका हुआ नहीं होना चाहिए दोस्तों, ये सिस्टम पे टिका होना चाहिए। जैसे हर दिन एक दुकान वाला सुबह उठता है तो सिर्फ़ यही सोचता है कि मुझे दुकान जाना है, चाहे कस्टमर आए या कस्टमर ना आए, चाहे बारिश हो या धूप हो या तूफ़ान आए, चाहे जो भी हो, वो जाकर दुकान खोलता है, राइट। वैसे ही हम लोगों को भी मोटिवेशन के आधार पर अपना बिज़नेस नहीं करना पड़ेगा कि आज मेरे को अच्छा लग रहा है तो मैं बिज़नेस करूँगा, आज मैं मोटिवेटेड हूँ तो बिज़नेस करूँगा, नहीं नहीं आज तो मन अच्छा नहीं लग रहा, आज तो बाहर बहुत ज्यादा ठंडा है, आज तो बारिश पड़ रही है, आज मैं बिज़नेस नहीं करूँगा। अगर इस आधार पर आप करेंगे दोस्तों आपका बिज़नेस आगे नहीं जाएगा। कुछ मंत्रा मैं यहाँ पे देता हूँ, इसको नोट डाउन करिएगा दोस्तों। मैंने यहाँ लिखा है कि all successful people feel demotivated at times. जितने सफल लोगों को आप देखते हैं वो लोग भी वक्त पर कभी-कभी डीमोटिवेटेड होते होंगे, क्योंकि ये इंसान है, इंसान की जिंदगी में बहुत सारी सिचुएशंस आते होंगे और जब वो आएँगे तो इंसान डीमोटिवेटेड होगा। आपको क्या लगता है कि सचिन तेंदुलकर क्या 100% हमेशा मोटिवेटेड रहता होगा? क्या उनकी जिंदगी में कभी कुछ उतार चढ़ाव नहीं आता होगा? सोच कर देखिए दोस्तों। आप एक्टर्स की बात कर लें, क्रिकेटर्स की बात कर लें, फुटबॉलर्स की बात कर लें, बिजनेसमैन की बात कर लें, जितने सफल लोग हैं उनकी जिंदगी में भी डिमोटिवेशन आता है दोस्तों। बट याद रखिएगा मैंने क्या लिखा है, they never let it come in the way of their work. Motivation को या डीमोटिवेशन को वो अपने रास्ते में नहीं आने देना चाहते हैं। सोचिए एक डॉक्टर है, उसको ऑपरेशन करना है, अचानक उसके घर में कोई परेशानी आ गई, कोई दिक्कत आ गया, अब वो क्या करेगा, वो ऑपरेशन करेगा कि नहीं करेगा, और क्या वो मोटिवेटेड या डीमोटिवेटेड का जो सिचुएशन है क्या उसको अफेक्ट करेगा उसके काम में? The answer would be no. वो जितनी शिद्दत से, जितने मेहनत से, जितने एक्सपर्टीज से वो बाकी ऑपरेशंस करता था, ऑपरेट करता था, कोई परिवार में सिचुएशन ऐसा नेगेटिव आने के बाद भी वो उसी शिद्दत से, उसी मेहनत से, उसी एक्सपर्टीज से अपने काम को करेगा। दोस्तों होपफुली आप मेरे साथ हैं, राइट। सो मैं क्या कहना चाहता हूँ, मैं कहना चाहता हूँ कि मोटिवेशन के इस चक्र से बाहर निकलिए। ये आज का गुरु मंत्र नंबर वन है, सक्सेस सूत्र नंबर वन है, द की टू सक्सेस. क्या है की टू सक्सेस? इन सारी चीजों को नोट डाउन करिएगा दोस्तों। Do all your most important task, जो आपके सबसे महत्वपूर्ण कार्य हैं, जो आप जानते हैं कि इस इंडस्ट्री में सफल होने के लिए सबसे महत्वपूर्ण कार्य क्या क्या है, और आपके जो सीनियर है, आपके जो अपलाइन है, उन्होंने डेफिनेटली आपको बताया कि आपको क्या क्या काम करना है। उन सारे काम को आपको करना है irrespective of whether you are feeling motivated और नॉट. चाहे आप मोटिवेटेड हो या मोटिवेटेड ना हो, उन सारे कामों को आपको करना है। क्या आप लोग इसके लिए तैयार हैं दोस्तों? यस और नो, टेल मी। क्या आप मोटिवेटेड रहे चाहे डिमोटिवेटेड रहे, इस इंडस्ट्री में सफल होने के लिए जो जो काम करना पड़ता है, क्या उस काम करने के लिए तैयार हैं? अगर तैयार है तो type yes in the chat box.
मोटिवेशन के आधार पर काम करेंगे, आपका बिज़नेस फ्लक्चुएट करेगा, कभी ऊपर जाएगा, कभी नीचे जाएगा। जिस महीने कंपनी ने एक अच्छा ऑफ़र दे दिया, है ना, गोवा जाने का ट्रिप दे दिया, दुबई जाने का ट्रिप दे दिया, थाईलैंड बैंकॉक का ट्रिप दे दिया, आपका बिज़नेस बहुत ऊपर चला जाएगा। लेकिन जिस महीने एक साधारण सा ऑफ़र है या शायद कुछ ऑफ़र नहीं है, उस महीने आपका बिज़नेस डिप हो जाएगा। So up down up down, आपका बिज़नेस कभी स्टेबल होएगा नहीं दोस्तों, अगर मोटिवेशन के आधार पर आप बिज़नेस कर रहे हैं। मैं आज आपको एक सिस्टम बताऊँगा दोस्तों, मोटिवेटेड रहे, मोटिवेटेड ना रहे, आपका बिज़नेस हमेशा स्टेबल होगा। और मुझे पता है जितने यहाँ पे 667 लोग ऑलरेडी हमारे साथ जुड़े हुए हैं दोस्तों, आप सारे के सारे लोग एक स्टेबल बिज़नेस चाहते हैं। यस और नो आप कमेंट करके बताइए। क्या आप में से कितने सारे लोग स्टेबल बिज़नेस चाहते हैं कि चाहे ऑफ़र आए चाहे ना आए, चाहे बारिश हो, चाहे दुर्गा पूजा हो, चाहे दिवाली हो, चाहे मुहर्रम हो, चाहे ईद हो, कोई भी सिचुएशन हो जाए, मेरा बिज़नेस स्टेबल रहे दोस्तों। अगर आप चाहते हैं type yes in the chat box. अक्सर हमारे साथ क्या होता है आप देखते हैं, अभी जैसे ठंडा का समय चल रहा, बहुत सारे डिस्ट्रीब्यूटर बहाना बनाते हो कि सर बाहर इतना ठंडा है, है ना, ओले पड़ रहे हैं सर, धुंध इतना ज्यादा है सर, कैसे बिजनेस करें। थोड़ा दिन के बाद गर्मी का समय आ जाएगा तो गर्मी का एक बहाना चलेगा कि सर इतना सारा गर्मी, इतना ज्यादा गर्मी है सर, हाँ लू चल रहा सर, कैसे बिजनेस करें। थोड़े देर के बाद बरसात का समय आ जाएगा, फिर लोग कहेंगे कि सर बारिश बहुत ज्यादा हो रही है। ये सारे के सारे वे लोग हैं जो मोटिवेशन के आधार पर बिजनेस करते हैं, राइट। याद रखिए मोटिवेशन से सिस्टम में कन्वर्ट करना पड़ेगा, जो आज हम लोग सीखेंगे कि मोटिवेशन नहीं तो क्या, ये सेकंड पार्ट में मैं आपको बताऊँगा दोस्तों। अब तक होपफुली आप मेरे साथ हैं। आइए मैं एक और तीसरी बात कर दूँ इससे पहले कि हम लोग आगे बढ़े। Identify everything that is critical for your success. मैं चाहता हूँ कि जितने लोग यहाँ पर हमारे साथ जुड़े हुए हैं, सारे के सारे लोग जरूर बैठे अपने अपलाइन के साथ, अपने सीनियर के साथ, अपने लीडर्स के साथ, और उनसे पूछें कि सर बताइए कि हमारे को इस बिजनेस में सफल होने के लिए कौन-कौन से की एरियाज हैं, क्या-क्या करना पड़ेगा, क्या-क्या किए बगैर सफलता नहीं मिलेगा, या आपको क्या करने से सर सफलता मिला है। अपने गुरुजनों से, अपने लीडरों से, अपने अपलाइन से उनसे पूछिए कि क्या-क्या करना पड़ता है, उनको नोट डाउन कर जाइए दोस्तों। और उसके बाद मैं आज आपको एक तरीका बताने वाला हूं, उस तरीके से इसको ऑटोमेट कर दीजिए, ऑटोमेट कर दीजिए, ऑटोमेट कर दीजिए। मैं आपको तरीका बताऊँगा। ऑटोमेट करने का मतलब क्या है, आपका मन करे या ना करे, आपका मूड अच्छा रहे ना रहे, आप मोटिवेटेड रहे ना रहे, वो काम बाय डिफॉल्ट हो जाएगा। इसी को कहते हैं ऑटोमेटिक प्रोसेस। और आज डीएन प्रधान आपको वही सिखाने वाला है। सोचिए दोस्तों, अगर ऐसा हो तो कैसा हो, राइट। आप मोटिवेटेड हो या ना हो, आप जाके प्लान शो कर दें। आप मोटिवेटेड हो या ना हो, आप फॉलो अप कर लें। आप मोटिवेटेड हो या ना हो, लोग जब ऑब्जेक्शन रेस करें तो उनके ऑब्जेक्शंस को आप अच्छे से हैंडल कर लें। सोचिए दोस्तों कैसा हो कि अगर आप मोटिवेटेड हो या ना हो, उसके बाद भी आप क्लोजिंग तक लेके जा सके, अपने कस्टमर को, अपने प्रोस्पेक्ट को क्लोजिंग कर सके। कैसा होगा दोस्तों, मैं चाहता हूँ कि आप लोग चैट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताएँ। मोटिवेशन के बगैर भी आपका बिजनेस बहुत शानदार तरीके से चल सकता है, ऑटोमेटिक मोड में आ सकता है, उसका मैं आपको तरीका बताऊँगा दोस्तों। लेकिन इतनी सारी बातों को कहने के बाद मुझे एक बात जरूर कहना पड़ेगा, क्योंकि आप सभी के मन में एक डाउट, एक क्वेश्चन आ रहा होगा कि सर तो क्या आप ये कहना चाहते हैं कि मोटिवेशन वेस्ट है? मोटिवेशन का कोई रोल नहीं है, मोटिवेशन बेकार है? The answer is no my dear friend. बड़े ध्यान से, बड़े प्यार से इस बात को समझिएगा। मोटिवेशन बहुत शानदार की चीज़ है, बहुत गजब की चीज़ है, हमारे इंडस्ट्री के लिए बहुत ज़रूरी चीज़ है। ऐसा इसलिए क्यों? क्योंकि अक्सर लोग हमारी इंडस्ट्री के प्रति गलत धारणा रखते हैं। तो क्या हुआ, इससे रिलेटेड लॉ आ गया है, गवर्नमेंट ने इसको मान्यता दे दी। उसके बाद भी बहुत सारे रूढ़िवादी सोच के लोग जो पूरी तरह से जानते नहीं इस इंडस्ट्री के विषय में, वो गलत धारणा रखते हैं और वो लोगों को नेगेटिव करते हैं। तो मैं अक्सर कहता हूँ क्या कि मोटिवेशन से क्या होता है, ध्यान से समझिएगा। Motivation will help you to give a proper start. Motivation से चीज़ों को आप शुरू कर सकते हैं दोस्तों। जहाँ पर चीज़ें रुक गई हैं, सिस्टम से वो चीज़ें स्टार्ट नहीं होती है, वहाँ पे जोश भरना पड़ता है, वहाँ पे उसके अंदर आग लगाना पड़ता है, उसके अंदर उम्मीद डालना पड़ता है, उसके अंदर ड्रीम्स डालना पड़ता है, उसके अंदर गोल्स डालने पड़ते हैं, टारगेट डालने पड़ते हैं। और वहाँ से क्या होता है कि एक जो ठहरा हुआ जो पानी है ना, उसमें एक मूवमेंट आ जाता है, उसमें एक गति आ जाती है, और उस गति को देने के लिए ही मोटिवेशन की ज़रूरत है। So motivation is good for starting, but it's not good for going. <laughs> अपने मंजिल को पाने के लिए मोटिवेशन के भरोसे काम नहीं चलेगा दोस्तों। यस, जर्नी को स्टार्ट करने के लिए मोटिवेशन चाहिए, सुबह उठने के लिए मोटिवेशन चाहिए ऑब्वियसली, राइट। आप डिसीजन लेंगे कि हमको अभी वेट लॉस करना है, इसके लिए मोटिवेशन चाहिए, लेकिन सिर्फ मोटिवेशन के आधार पर आपका वेट लॉस नहीं होगा दोस्तों। उसके बाद तो आपको एक सिस्टम अडॉप्ट करना पड़ेगा। अगर आप इस पॉइंट पर मेरे साथ हैं, type with you in the chat box, type with you. मैं देखना चाहता हूं कितने लोग इस पॉइंट पर मेरे साथ हैं। मोटिवेशन से चीजों को आप शुरू कर सकते हैं, खत्म नहीं कर सकते दोस्तों। खत्म करने के लिए आपको एक सिस्टम चाहिए, आपको एक रिचुअल चाहिए जो आपके इस प्रोसेस को ऑटोमेटिक कर दे। सोचिए ना, सुबह आपको ब्रश करने के लिए क्या मोटिवेशन की जरूरत पड़ती है? क्या ऐसा होता है क्या कि जिस दिन आप मोटिवेटेड होते हैं उस दिन ब्रश करते हैं, जिस दिन मोटिवेटेड नहीं होते हैं ब्रश नहीं करते हैं? सोचिए, ऐसा तो नहीं होगा। क्यों? क्योंकि ब्रश करना ना एक ऑटोमेटिक प्रोसेस हो गया है। कई लोग तो सोते सोते ब्रश कर जाते हैं, यस और नो। यानी कि वो प्रोसेस आपके रोम रोम में बस गया है, वो आपके रिफ्लेक्स एक्शन का पार्ट बन चुका है दोस्तों। आप मोटिवेटेड रहे या ना रहे, वो काम ऑटोमेटिक हो जाता है, राइट। यही मैं कहना चाहता हूं कि हमारा जो काम है, हमारे इस बिजनेस में बहुत सारे काम करने पड़ते हैं। हमको प्रोस्पेक्टिंग करना पड़ता है, हमको इन्विटेशन करना पड़ता है, हमको प्लान का प्रेजेंटेशन करना पड़ता है, ऑब्जेक्शन हैंडलिंग करना पड़ता है, क्लोजिंग करना पड़ता है, फॉलो अप करना पड़ता है। और ये सारे काम ज्यादातर हमारे डिस्ट्रीब्यूटर ना जब मोटिवेटेड होते हैं तब करते हैं। मैं चाहता हूं कि आप ये काम तब भी करें जब आप मोटिवेटेड हो, और तब भी करें जब आप डी, जब आप डीमोटिवेटेड हो, राइट। दोनों ही सिचुएशन में इस काम को जब आप करना शुरू कर देंगे या सारे डाउनलाइन करना शुरू कर देंगे, सफलता आपके कदम चूमेगी दोस्तों। अब आइए मैं बात करता हूं सक्सेस सूत्र नंबर टू की।
मैं बात करता हूं सक्सेस सूत्रा नंबर टू की। टू पॉइंट में क्या है, और बड़े ध्यान से समझिएगा दोस्तों, क्यों? क्योंकि मैंने कहा कि मोटिवेशन से स्टार्ट होगा लेकिन मोटिवेशन से खत्म नहीं होगा। सो खत्म किस चीज से होगा, सफलता किस चीज से मिलेगी, हमको सक्सेस किस चीज से मिलेगी। अब जो बताने जा रहा हूं सक्सेस यहीं से मिलेगी। क्या आप लोग इसके लिए तैयार हैं दोस्तों? एक बार जल्दी से सभी लोग बी आई ओ टाइप कर दीजिए, bring it on, type B I O in the chat box, क्योंकि अब मैं बताने, अब तक मैं बताया कि क्या नहीं करना है, मोटिवेशन के जाल में नहीं पड़ना है, तो क्या करना है सर? अब ये बताओ क्या करना है। Type B I O in the chat box, जल्दी से सभी लोग ब्रिंग इट ऑन लिख देंगे, मैं आपको बताऊंगा तो करना क्या है। मोटिवेशन नहीं रखना है तो क्या करना है मैं बताता हूं दोस्तों। मैं इसको कहता हूं फॉलो पी डी ए। बड़े ध्यान से बड़े प्यार से सुनिएगा, समझिएगा दोस्तों। फॉलो पीडीए, पीडीए को फॉलो करिएगा। आप में से बहुत सारे लोगों के दिमाग में आ रहा होगा कि सर ये पीडीए क्या है, ये तो नया टर्म सुन लिया मैंने, ये पीडीए क्या है? आइए दोस्तों मैं बताता हूं पीडीए का मतलब क्या होता है। दोस्तों पीडीए का मतलब होता है प्राइमरी डेली एक्शन। कहीं पर इस चीज को लिख दीजिएगा, यही आपको चेयरमैन ले जाने वाला है दोस्तों। मैं बार-बार आपसे कह रहा हूं कि ये पीडीए आज का गुरु मंत्र है, यही आपको चेयरमैन ले जाएगा। जो पीडीए को समझ गया, जो पीडीए को फॉलो कर गया, जो मेरी बात को मान गया, वो 2022 के एंड में चेयरमैन होने वाला है। जो इस बात को नहीं माना, अगले साल मैं आपको फिर मिलूंगा, फिर यही डायलॉग दूंगा। पीडीए आपका, यही आपका गीता है, यही आपका बाइबल है, यही आपका कुरान है दोस्तों, यही आपका धर्म ग्रंथ है, यही आपका पूजा है, यही आपका नमाज है। आज के बाद पीडीए जो मैं बताने जा रहा हूं अगले 10 मिनट में ध्यान से सुनिएगा, यही आपका पूजा है, यही आपका नमाज है, यही आपका प्रेयर है, इससे ही आपको सोना है, इसी से आपको जागना है, इसी को आपको पीना है, इसी को आपको खाना है। क्या है ये पीडीए? पीडीए का मतलब होता है primary daily action. Primary daily action का मतलब होता है कि वो डेली के किए जाने वाले कार्य जो हम किसी हाल में करेंगे, चाहे हम मोटिवेटेड हो तो, चाहे हम डीमोटिवेटेड हो तो, चाहे बाहर बारिश हो तो, चाहे तूफान आए तो, चाहे गर्मी हो तो, हम ये काम को करे बगैर रात में सोने जाएंगे ही नहीं। चाहे मेरी तबीयत ठीक रहे या मेरी तबीयत खराब रहे, चाहे परिवार में कोई भी सिचुएशन आ जाए, चाहे दुनिया इधर की उधर हो जाए, प्राइमरी डेली एक्शन किए बगैर मैं रात में सोने जा ही नहीं सकता। अगर आपने ये शपथ ले लिया, अगर आपने ये कसम ले लिया दोस्तों, और मैं बताऊंगा कि ये डेली एक्शन में क्या-क्या करना है आपको। अगर आपने ये शपथ ले लिया कि सर आज आप जो बताएंगे यही मेरे, मेरे लिए गीता है, यही मेरे लिए कुरान है, यही मेरे लिए बाइबल है, यही मेरे लिए गुरु ग्रंथ साहिब है, यही मेरे लिए धार्मिक पुस्तक है, मैं ये काम करूंगा ही करूंगा दोस्तों। अगर आपने ये ठान लिया, आपको चेयरमैन बनने से कोई नहीं रोक सकता। मैं यहां पे जितने लोग सात, छह सौ पचहत्तर लोग तकरीबन हमारे साथ जुड़े हुए हैं, 675 लोग हैं। मैं आप सभी से पूछना चाहता हूं, क्या आप लोग आज डीएन प्रधान से ये प्रॉमिस करने को तैयार हैं कि सर आप बताइए हमें क्या करना पड़ेगा, चेयरमैन जाने के लिए हम लोग को जो करना पड़ेगा हम लोग करेंगे। अगर आप लोग तैयार हैं, type ready in the chat box my dear friend.
ये प्राइमरी डेली एक्शन डेली काम ये करना पड़ेगा और मैं आपको उससे ज़्यादा काम नहीं कराने वाला हूँ। अगर आप डेली के 15 से 20 मिनट से maximum to maximum 30 minutes का टाइम दे, ये सारे के सारे काम हो जाने वाले हैं दोस्तों। लेकिन मैं चाहता हूँ कि आप लोग रेडी लिखकर पहले चैट बॉक्स में बताएँ कि जो हम लोग डिस्कशन करेंगे प्राइमरी डेली एक्शन के तौर पे, क्या आप सभी लोग उसको मानने को, करने को तैयार हैं? Thank you so very much आप सभी के मैसेजेस आ रहे हैं दोस्तों, ऐसे ही मैसेज करते रहिएगा। राइट सो क्या है primary daily action primary daily action याद रखिएगा दोस्तों, मैंने यह एक कोटेशन दिया है, इसको लिख लीजिए और इसको घर में कहीं पोस्ट कर दीजिएगा, कहीं पेस्ट कर दीजिएगा। मैंने लिखा है कि success never lies in final outcome success lies in daily action success never lies in final outcome हम लोग अक्सर चेयरमैन सर लोगों को देखते होंगे ना, जो चेयरमैन आपके टीम में ऑलरेडी है, आपके सीनियर हम लोग उनके जैसा बनना चाहते होंगे। हम लोग चाहते होंगे, यार कितनी शानदार ज़िंदगी है, सर का कितना अच्छा गाड़ी है, सर कैसा अच्छा ड्रेसअप करते हैं, सर कितना अच्छा बोलते हैं, सर आते हैं तो कितना ज़बरदस्त इनका स्वागत होता है। आप भी वैसा बनना चाहते होंगे, मुझे पता है दोस्तों। लेकिन याद रखिएगा, फाइनल आउटकम पर फोकस नहीं करिएगा। सक्सेस फाइनल आउटकम में नहीं है, सक्सेस डेली एक्शन में। मैं जो आपको बताने जा रहा हूँ, अगर ये डेली एक्शन आपको कर, आपने करते रह गए, अगर वो करते रहे, आपको सफल होने से कोई नहीं रोक सकता दोस्तों। लेकिन सिर्फ़ आप मुंगेरी लाल के सपने देखते रहे कि एक दिन मैं ऐसा बन जाऊँगा, एक दिन मैं ऐसा बन जाऊँगा, लेकिन आपने कुछ एक्शन लिया नहीं, एक्चुअली वो बनना नामुमकिन है दोस्तों, राइट? सो ये प्राइमरी डेली एक्शन क्या है? Let us start. तीन मैं प्राइमरी डेली एक्शन आपको बताऊँगा, तीन टास्क सिर्फ़ मैं दूँगा और ये तीनों टास्क पिछले वाले Business Strategy से कनेक्टेड है। पिछले वाले स्ट्रेटजी में, strategy part one, business development strategy part one में हम लोगों ने बात किया था एक खास प्रोडक्ट का। क्या सभी लोग बताएँगे किस प्रोडक्ट का हम लोगों ने ज़िक्र किया था? जल्दी से लिखकर बताएँ चैट बॉक्स में किस प्रोडक्ट की बात की थी। सिर्फ़ उसी प्रोडक्ट से चेयरमैन ले जाने का मैंने जिम्मा ले लिया है दोस्तों। मैंने आप सबके लिए रिस्पॉन्सिबिलिटी ले लिया कि सिर्फ़ एक प्रोडक्ट से, कीवा इंडस्ट्री का इतना दम है, इसके प्रोडक्ट में इतना दम है कि सिर्फ़ एक प्रोडक्ट से भी कोई चेयरमैन जा सकता है। और ये मैं करके दिखाऊँगा, आप में से बहुत सारे लोग चेयरमैन बनने वाले सिर्फ़ एक प्रोडक्ट से, राइट? आइए, वेरी गुड, आप सभी लोग बिल्कुल सही मैसेज लिख रहे हैं, के ए एम डी वो प्रोडक्ट है। आइए मैं आपको तीन डेली करने वाले आपको एक्शन बताता हूं कि डेली आपको क्या करना है दोस्तों। सबसे पहले first PDA, what is your first PDA? सबसे पहला पीडीए क्या है? यस दोस्तों, सबसे पहले पीडीए को मैं कहता हूं demonstration of KAMD. Demonstration of KMD पिछले दिन भी मैंने बताया था, सेइंग वर्सेस शोइंग। जो आप कहते हैं लोग उस पर भरोसा करें या ना करें, लेकिन जो आप दिखाते हैं, जो लोग देखते हैं, उसके ऊपर भरोसा उनको करना पड़ता है। आपको डेमोन्स्ट्रेशन करना पड़ेगा। आप दोस्तों घर से निकलेंगे, मैंने पिछले दिन ही बोला था, फिर बोलता हूं, आपके पॉकेट में रुमाल रहे ना रहे, आपके पॉकेट में पर्स रहे ना रहे, आपके पॉकेट में के ए एम डी होना चाहिए। क्यों? क्योंकि आप जहाँ जा रहे हैं, जिससे आप मिल रहे हैं दोस्तों, आप के एम डी के पाँच दस बूंद उसको ज़रूर पिलाकर उसका आप डेमोन्स्ट्रेशन उसको दिखाएँगे। और आप सभी ने प्रॉमिस भी किया था। डेमोन्स्ट्रेशन ऐसा कह लिया जाए, इस बिज़नेस में शुरुआत देगा आपको, स्टार्टिंग देगा, लोगों के अंदर वो बिलीफ क्रिएट कराने में आपकी मदद करेगा दोस्तों। और यही एक तरह से सोचिए आपका बिज़नेस का इन्वेस्टमेंट होगा। बहुत सारे लोग सोचेंगे कि यार दस दस बूंद, पाँच पाँच बूंद मैं सबको पिलाता रहूँगा तो, तो मेरा बहुत ज़्यादा केएमडी खर्चा हो जाएगा। प्लीज़ ये माइंडसेट मत रखिएगा। अमीर लोगों का माइंडसेट अमीर लोगों के जैसा होता है, गरीब लोगों का माइंडसेट गरीब लोगों के जैसा होता है। गरीब माइंडसेट से कोई अमीर नहीं बन सकता, याद रखिएगा दोस्तों। सो अमीरों का माइंडसेट क्या है? अमीर लोग पहले क्या करते हैं? पहले लोगों को देते हैं, फ्री में देते हैं। देखिए ना आप आप जियो का आपके सामने लाइव एग्जाम्पल है। जियो ने क्या किया? छह महीने फ्री में यूज़ करने को दिया। आज सोचिए जियो सबसे बड़ा बिज़नेस एम्पायर है। Business Strategy को समझिए, अमीर लोगों का बिज़नेस करने का एक खास तरीका। आप सोचेंगे कि यार पाँच पाँच बूंद मैं सबको पिलाऊँगा तो, तो मेरा बहुत सारा केएमडी ऐसे ही खर्चा हो जाएगा। अगर उसमें से एक आदमी भी अगर आपके सिस्टम को ज्वाइन कर लिया, आपका पैसा तो वापस आ गया। यस और नो। सो फ़र्स्ट पीडीए, पहला आपको आज वादा करके जाना पड़ेगा दोस्तों कि आज के बाद मेरे पॉकेट में कुछ रहे ना रहे, केएमडी ज़रूर रहेगा, पहली चीज़। दूसरी चीज़, किसी भी इंसान से हम मिलेंगे, चाहे वो नोन हो या अननोन हो, अगर हमारे लिए संभव है उसको दिखाना तो हम लोग डेमोन्स्ट्रेशन उसको ज़रूर दिखाएँगे। क्या आप लोग ये प्रॉमिस करते हैं? अगर प्रॉमिस करते हैं तो पी लिखकर ज़रूर से चैट बॉक्स में बताइएगा दोस्तों। Type P in the chat box. आप जिससे भी मिलेंगे, किसी से बस में मिले, ट्रेन में मिले, जहाँ सिचुएशन है, परिस्थिति है कि आप दिखा सकते हैं तो आप ज़रूर दिखाएँगे। That is your first PDA. आप सिर्फ़ इतना काम करें, सिर्फ़ केएमडी से चेयरमैन आपको बनाने की ज़िम्मेदारी मेरी दोस्त। आपको क्या करना पड़ेगा? जिससे आप मिलेंगे, आप मामा से मिलेंगे, चाचा से मिलेंगे, दोस्त से मिलेंगे, भाई से मिलेंगे, गर्लफ्रेंड से मिलेंगे, बॉयफ्रेंड से मिलेंगे, जिससे भी मिलेंगे, डेमो उसको ज़रूर दिखाएँगे, right? That is your first PDA. आज के बाद आप कुछ छूट जाए, ये नहीं छूटना चाहिए। बिना डेमोन्स्ट्रेशन दिखाए पाँच सात दस लोगों को बिना डेमोन्स्ट्रेशन दिखाए आप कसम खाइए कि मैं बेड पर जाऊँगा ही नहीं, मैं सोऊँगा ही नहीं। <clears throat> दस लोगों को मैं डेमोन्स्ट्रेशन ज़रूर दिखाऊँगा। सेकंड पीडीए पे मैं लेके चलता हूँ आपको। Second PDA, what is second PDA? Second PDA is presentation of KMD. और दोस्तों इसके ऊपर मैं बहुत जल्दी सेशन लेकर आने वाला हूँ। केएमडी के विषय में लोग आपको बोलेंगे या आपसे पूछेंगे तो आप क्या बताएँगे उनको, केएमडी क्या है, केएमडी क्यों लेना चाहिए? इसके 10 से 20 आपको पॉइंटर्स लेकर मैं बहुत जल्दी सेशन लेने वाला हूँ दोस्तों। क्या आप लोग चाहते हैं कि मैं केएमडी को क्यों यूज करना चाहिए? केएमडी प्रोडक्ट के विषय में मैंने पिछले वाले सेशन में भी नहीं बताया था, इसमें भी नहीं बता रहा हूँ। क्या आप चाहते हैं कि मैं इसके ऊपर एक डिटेल्ड सेशन दूँ जहाँ पे 10 से 20 आपको पॉइंट बताऊँ कि क्यों केएमडी लेना चाहिए? पिछले वाले सेशन में मैंने एज ए लीडर आपको बताया था कि आपको क्यों प्रमोट करना चाहिए, लेकिन एक कस्टमर के तौर पे लोगों को क्यों लेना चाहिए, इसके ऊपर क्या आप चाहते हैं कि मैं आपको डिटेल में इजी वर्ड्स में आपको सेशन दूँ जिसमें बहुत टेक्निकल वर्ड सारे ना रहे, तो मैं जल्दी से सेशन लेके आने वाला हूँ और डेमोन्स्ट्रेशन का भी मैं आपको सेशन लेके आने वाला हूँ, राइट। सो सेकंड पीडीए क्या है? प्रेजेंटेशन ऑफ केएमडी। केएमडी के विषय में जानकारी हासिल करिए और लोगों को उसके विषय में अवगत कराइए, लोगों को उसके विषय में बताइए लोग जब जानेंगे तभी तो लेंगे। आपने डेमोन्स्ट्रेशन दिखा दिया, लेकिन डेमोन्स्ट्रेशन दिखाने के बाद आपने कुछ बताया नहीं उसके विषय में कि ये क्या है, कैसे काम करता है। आपको इसमें मिनरल के विषय में बताना पड़ेगा, चौरासी तरह के मिनरल्स उसके विषय में बताना पड़ेगा, मैग्नीशियम के विषय में बताना पड़ेगा। इसमें बहुत सारी चीजें जो बतानी पड़ेंगी, जो मैं आपको बहुत जल्दी आपको इसके लिए भी ट्रेनिंग लेकर आने वाला हूं। जब तक मैं ट्रेनिंग नहीं देता हूं, ऑब्वियसली हमारे यूट्यूब चैनल पे आप चले जाइए, Keva काइपो इंडस्ट्रीज के, वहां पे बहुत सारे आपको कंटेंट ऑलरेडी मिल जाएंगे, राइट। तो ये सेकंड पीडीए है कि आप लोग प्रॉमिस करते हैं कि यस हम लोग अब जिससे भी मिलेंगे केएमडी की बात करेंगे। क्या आप प्रॉमिस करते हैं? Type P in the chat chat box दोस्तों। केएमडी की बात करेंगे, मैं कहता हूं दो चार पांच पॉइंट तो आप जानते ही हैं। इसमें मिनरल है, इसमें चौरासी तरह का मिनरल है, इसका बेस मैग्नीशियम का है। मैग्नीशियम हमारे शरीर के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है। जितने भी न्यूट्रिशन हम लोग का बॉडी में जाता है उसको सेल तक ले जाने का काम मैग्नीशियम ही करता है, राइट। तो बहुत सारी बातें हैं जो आप जानते हैं, नहीं तो हम लोग इसके विषय में और डिस्कशन करेंगे। मैं चाहता हूं कि आज के बाद आप जिससे मिले दो पॉइंट, चार पॉइंट, पांच पॉइंट जितना आप जानते हैं, आप केएमडी के विषय में लोगों को जरूर बताएं, राइट। वंडरफुल। आते हैं हम लोग थर्ड पॉइंट पे। थर्ड पॉइंट, थर्ड पीडी और यही लास्ट पीडी है। ये तीन काम सिर्फ कर जाइए मेरे दोस्त, मेरे भाई, मेरे बंधु, आप सोच नहीं सकते आपको कितनी बड़ी सफलता मिलेगी। और एक चीज बता दूं, बाकी किसी प्रोडक्ट के ऊपर काम कर रहे हैं, बाकी किसी सेगमेंट के ऊपर काम कर रहे हैं, उसको छोड़ना नहीं है। आप अगर एग्रो में काम कर रहे हैं आप करते रहिए, आप वेटरनिटी में काम कर रहे हैं उसको करते रहिए, आप हेल्थ कैंप चलाते हैं उसको चलाते रहिए, क्यूआर मशीन यूज करते हैं उसको यूज करते रहिए, ब्यूटी के प्रोडक्ट आप लोगों से मैं शेयर करते हैं वो शेयर करते, जो कर रहे हैं उसको छोड़ना नहीं है, सिर्फ जोड़ना है। मैं बार बार कहता हूं नेटवर्क मार्केटिंग का काम है जोड़ना दोस्तों, कुछ छोड़ना नहीं है। पहले जो कर रहे थे उसको करते रहेंगे, केएमडी के इस स्ट्रैटेजी को जोड़ देंगे उसके साथ, जिसके साथ मिलेंगे बाकी बातों के साथ हम लोग केएमडी की बात करेंगे। <coughs> Third PDA, what is third PDA? Third PDA मैं कहता हूं टेस्टिमोनियल ऑफ केएमडी। ये दोस्तों मैं कहता हूं कि सबसे पावरफुल चीज होने वाला है। मैं क्योंकि लाइव सेशन ले रहा हूं दोस्तों, मैं यहां पे कुछ कंपनियों का नाम तो नहीं ले सकता, लेकिन इंडिया में और वर्ल्ड में बहुत सारी ऐसी कंपनियां हैं जो अपने प्रोडक्ट के सिर्फ टेस्टिमोनियल की बात करती हैं कि ये प्रोडक्ट खा के वेट बढ़ गया, ये प्रोडक्ट खा के वेट घट गया, ये प्रोडक्ट लेकर ये हो गया, ये प्रोडक्ट लेकर ये हो गया। वो लोग सिर्फ टेस्टिमोनियल की बात करते हैं दोस्तों, उनसे वो रिजल्ट है नहीं है। मैं उन कंपनियों के विषय में नहीं जाता, मैं पॉजिटिव नेगेटिव कोई कमेंट उनके विषय में नहीं करूंगा दोस्तों, लेकिन मैं क्या उनका Business Strategy को फॉलो करिए। वो लोग लोगों के सामने क्या रखते हैं, ना प्लान रखते हैं ना प्रोडक्ट रखते हैं दोस्तों, सिर्फ एक चीज को रखते हैं और वो है टेस्टिमोनियल। क्या मेरी बात से आप लोग अग्री करते हैं दोस्तों? पहले बताते हैं कि पहले सिचुएशन ये था, अब सिचुएशन ये, पहले लोगों का ये परेशानी था, अब ये ठीक हो गया है, पहले लोग ऐसे परेशान थे, अब लोग ठीक हो चुके हैं। वो लोग सिर्फ टेस्टिमोनियल की बात करते हैं और उस टेस्टिमोनियल के आधार पर हजारों करोड़ों का बिजनेस वो लोग करते हैं दोस्तों। क्या मैं सही कह रहा हूं? यस और नो आप लोग कमेंट करके बताइए मेरे को जल्दी से।
सिर्फ़ टेस्टिमोनियल की बात करते हैं, सिर्फ़ वो रिज़ल्ट दिखाते हैं कि पहले ऐसा सिचुएशन था, अब ऐसा सिचुएशन है। आ, मैं यहाँ पे कंपनियों का नाम तो नहीं ले सकता, लेकिन आप खुद समझ पा रहे हैं मैं किन कंपनियों की बात कर रहा हूँ दोस्तों। वो सिर्फ़ और सिर्फ़ टेस्टिमोनियल और रिज़ल्ट की बात करते हैं। सोचिए हमारे पास तो कितने सारे टेस्टिमोनियल्स है, कितना सारा रिज़ल्ट है दोस्तों, लेकिन अनफॉर्चुनेटली हम लोग अपने टेस्टिमोनियल को सामने नहीं रखते, इसीलिए हम लोग का बिज़नेस उस रफ्तार से बढ़ नहीं पाता। मैं आप सभी से रिक्वेस्ट करता हूँ, आप सबका आह्वान करता हूँ दोस्तों, आज के बाद खोजिए किसको आपने कौन सा प्रोडक्ट दिया था और उससे क्या उसको रिज़ल्ट मिला। है कि नहीं है बताइए, आपने बहुत सारे लोगों को ठीक किया होगा, बहुत सारे लोगों की मदद की होगी दोस्तों, उन सबका टेस्टिमोनियल आप लेकर आइए, उन सबका टेस्टिमोनियल को आप एक जगह इकट्ठा करिए और उसके बाद उसको किसको भेजना है वो मैं आपको बताऊँगा अगले पाँच मिनट के अंदर। Testimonial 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 this is your part three this is your PDA number three पहला पीडीए क्या था? पहला पीडीए याद करिए, सबसे पहले क्या करना है? डेमोन्स्ट्रेशन ऑफ़ केएमडी मस्ट हर दिन करना है। दूसरा प्रेजेंटेशन ऑफ़ केएमडी जिससे मिलेंगे केएमडी के विषय में बताएँगे, दो चार शब्द जो आप जानते हैं वो बताएँगे। और तीसरा टेस्टिमोनियल, अगर किसी को फ़ायदा हुआ हो, केएमडी से फ़ायदा हुआ तो केएमडी का ले लीजिए, क्योंकि अभी मैं केएमडी के विषय में फोकस्ड हूँ, इसलिए मैं केएमडी लिखा हूँ। दूसरे प्रोडक्ट अगर है, दूसरे का टेस्टिमोनियल, दूसरे का टेस्टिमोनियल दीजिए, कोई दिक्कत नहीं है दोस्तों। और साथ में अगर आप मेरे से पूछे आज के इस सेशन में मैं आपको एक पैटर्न बताने वाला हूँ, पैटर्न फॉर टेकिंग टेस्टिमोनियल। क्या आप लोग ये पाना चाहते हैं दोस्तों? क्या आप लेना चाहते हैं कि सर क्या पैटर्न होगा टेस्टिमोनियल लेने का? क्या आप ये पाना चाहते हैं? अगले पाँच से दस मिनट में मैक्सिमम आज का मैं सेशन ये खत्म करने वाला हूँ। जल्दी से बताइए क्या पैटर्न आप लेना चाहते हैं, पैटर्न क्या होगा, जल्दी से यस लिखकर बताइए क्या पैटर्न होगा, कैसे हम टेस्टिमोनियल लेंगे, क्या क्या पूछेंगे, कैसे कैसे पूछेंगे, मैं आपको स्टेप बाय स्टेप बताने वाला हूँ दोस्तों। आइए सबसे पहले जैसे ही टेस्टिमोनियल स्टार्ट करेंगे, वीडियो टेस्टिमोनियल ये होना चाहिए, याद रखिएगा, तो ज्यादा दुनिया में कहीं पर भी आप पहुँच सकते हैं, क्योंकि आपके वीडियो को प्रमोट करने की ज़िम्मेदारी हम लोगों की होगी, Keva मैनेजमेंट की ज़िम्मेदारी होगी आपके वीडियो को प्रमोट करने की। सिर्फ आप टेस्टिमोनियल वीडियो बनाइए जहाँ पे लोग कह रहे हो कि उनका ये पहले प्रॉब्लम था, अब ठीक हो गया, उसका प्रोसेस क्या होगा मैं बता देता हूँ। सबसे पहले जब आप वीडियो स्टार्ट करेंगे तो पॉइंट नंबर वन में अपना नाम बताएँगे और साथ में आप बताएँगे कितने समय से आप Keva इंडस्ट्रीज में हैं। जैसे फॉर एग्जांपल आपने बोला कि हेलो दोस्तों नमस्कार, मेरा नाम डीएन प्रधान और मैं Keva इंडस्ट्री से पिछले तीन साल से जुड़ा हुआ हूँ। मैंने आपका नाम और आप कितने समय से Keva इंडस्ट्री में, सबसे पहले यह बताना, यानी आपका इंट्रोडक्शन और आपका ड्यूरेशन, ये पहली बात हो गई। दूसरी बात, name and place of the customer. दूसरा आपको बताना, अपना नाम और ड्यूरेशन बताने के बाद आपको बताना है कि आज हम लोग आए हुए हैं मिस्टर सुजीत जी के घर पर, जो कि उत्तर प्रदेश के गाजीपुर ज़िले के सुखपुरा गाँव में रहते हैं। यानी कि किस जगह से वो बिलोंग करते हैं उस जगह का नाम आपको बताना है, नेम बताना है उस कस्टमर का और उसका प्लेस बताना है, और उसमें डिटेल्ड में थोड़ा बताइए ताकि लोग रिलेट कर सकें, लोग जान सकें कि सच में आप कहाँ के लोगों की बात करें। This is point number two, जल्दी से नोट करते जाइएगा। पॉइंट नंबर थ्री, What problem, what was the problem before, उनको क्या समस्या थी, पहले परेशानी क्या थी, क्या परेशानी थी। आप वो बता सकते हैं किसी को शुगर था, किसी को थायराइड था, किसी को आर्थराइटिस था, किसी को कमर में दर्द था, किसी को अल्सर का प्रॉब्लम था, किसी को पाइल्स का प्रॉब्लम था, किसी को बाल झड़ने का प्रॉब्लम था। वो तमाम तरह की अपनी बीमारियों को बताएँगे। उनको बताने दीजिए और डिटेल में सुनिए, उनको डिस्टर्ब नहीं करिएगा, इंटरप्ट मत करिएगा, उनके विषय में सुनिए, उनके प्रॉब्लम को सुनिए। That is point number three. Next, what all he और she did to solve that problem. उनसे पूछिएगा कि ये जो आपको समस्या थी, इसके समाधान के लिए आपने क्या-क्या किया। वहाँ पर वो बताएँगे कि वो किस किस डॉक्टर के पास गए, किस किस हॉस्पिटल में गए, कौन कौन सी दवाइयाँ खाए, कितने समय से दवाइयाँ खाई। मैंने उनके उस पूरे, क्योंकि देखिए दोस्तों ये तो हम सब समझते हैं कि जब भी किसी आदमी को प्रॉब्लम होता है तो वो सीधे नेचुरोपैथ में नहीं आता है, वो सीधे कीवा के डिस्ट्रीब्यूटर के साथ जुड़ता ही नहीं है। वो पहले मार्केट के पहले छोटे डॉक्टर के पास जाएगा, उसके पास कुछ महीने इलाज करवाएगा, फिर उससे जब ठीक नहीं होगा थोड़े बड़े डॉक्टर के पास जाएगा, फिर उससे इलाज कराएगा, फिर उससे बड़े डॉक्टर के पास जाएगा, फिर उस शहर के सबसे बड़े डॉक्टर के पास जाएगा, और फिर कई लोग तो उस शहर के भी बाहर चले जाते हैं, आउट ऑफ स्टेशन जाके ट्रीटमेंट कराते हैं। यस और नो, जल्दी से बताइए। तो वो सारा कहानी आप उसमें इंक्लूड कराइए, वो आपके टेस्टिमोनियल को ज्यादा पावरफुल बनाएगा। जल्दी जल्दी टेस्टिमोनियल को फिनिश मत करिए, तीन मिनट, दो से तीन मिनट आप समय ले सकते हैं। सो, कहाँ क्या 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 उसका प्रॉब्लम था और क्या किया उसको सॉल्व करने के लिए, किस किस डॉक्टर के पास गया, किस किस हॉस्पिटल में गया, किस किस स्टेट में गया, किस किस राज्य में गया, सारी चीजों की जानकारी ले लीजिए। नेक्स्ट आपको लेके चलना है आगे, अब उसको लेके चलना है और पूछना है कि which product of Keva he और she is using and for how long. उनसे पूछना है कि आप बताइए कि कीवा के कौन से प्रोडक्ट को आप यूज कर रहे हैं, ये इस परेशानी को सॉल्व करने के लिए अभी कौन सा प्रोडक्ट यूज कर रहे हैं और कितने समय से यूज कर रहे हैं। आपको ये क्वेश्चन उनसे पूछना है और आपको ये क्वेश्चन को ना सर याद कर लेना है और दो चार बार प्रैक्टिस करिएगा तो ये याद हो जाएगा, right? It's not that difficult. तो कौन सा प्रोडक्ट ले रहे हैं, कितने समय से ले रहे हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन होगा। इसके बाद होगा कि which benefit he और she got after using the product, क्या क्या फायदा हो गया उनको ये प्रोडक्ट यूज करने से। अब फायदे की बात होगी और उसके बाद उनके चेहरे पर ना वो खुशी आपको दिखेगी और वही हमारा सबसे बड़ा, समझिए तो आ, हमारा धन होगा दोस्तों, वही हमारा सबसे बड़ा क्रेडिट होगा, वही हमारा असेट्स होगा, वही हमारी संपत्ति होगी। उनके चेहरे की वो खुशी ना हमारे लिए संपत्ति होगी। उनसे पूछिए कि ये प्रोडक्ट यूज करके क्या क्या फायदा हो गया। वो बताएँगे कि मेरा शुगर जो है वो अब कंट्रोल आ गया है, मेरे कमर का जो दर्द था उसमें आराम हो गया है, मेरे हेयर का जो फॉल था वो आराम हो गया, मेरे पाइल्स में प्रॉब्लम था वो ठीक हो गया है, मेरा थायराइड में प्रॉब्लम था वो कंट्रोल हो गया। बहुत सारी चीजों को वो कहेंगे, उनकी सारी इन बातों को सुनिए। उसके बाद उनसे पूछिए कि is he और she happy and satisfied after using the product. उनसे पूछिए क्या सर या मैम आप ये प्रोडक्ट यूज करके खुश हैं और संतुष्ट हैं? तो ऑब्वियसली वो क्या बोलेंगे, हाँ ही बोलेंगे डेफिनेटली, क्यों? क्योंकि उनको फायदा हुआ है। ये बात उनसे जरूर पूछिए। और लास्ट क्वेश्चन उनसे पूछेगा दोस्तों, what is the message for the people watching this video.
उनको बताएँगे कि ये एक वीडियो रिकॉर्ड हो रहा है, मैं चाहूँगा कि आप बताएँ कि लोगों को क्या ये प्रोडक्ट यूज करना चाहिए या कीवा के विषय में आपका क्या मैसेज है या लोगों के लिए क्या मैसेज है, आप उनसे पूछिएगा। और वहाँ पर ऑब्वियसली वो लोग यही कहेंगे कि हाँ, कीवा के प्रोडक्ट को मैंने यूज किया, बहुत शानदार प्रोडक्ट है, बहुत अच्छा रिजल्ट है और आप लोग को यूज करना चाहिए। ये आपको ये कॉम्पैक्ट एक टेस्टिमोनियल बन जाएगा दोस्तों, जिसमें आपका नाम है, आपका ड्यूरेशन है, नाम कस्टमर का है, प्लेस का नाम है, क्या प्रॉब्लम था, क्या क्या किया, कौन सा प्रोडक्ट यूज करा, कितने समय से यूज करा, क्या बेनिफिट मिला, खुश है कि नहीं है और क्या वो मैसेज देना चाहता। अगर इस पैटर्न में आपने टेस्टिमोनियल बनाया ना, आपको ऑल ओवर इंडिया में आपके वीडियो को पहुँचाने की जिम्मेदारी हम लोग लेते हैं। दोस्तों, आप में से कितने सारे लोग प्रॉमिस करते हैं कि सर अब मैं टेस्टिमोनियल वीडियो बनाऊँगा, डेली बनाऊँगा, क्योंकि अब यह आपका पीडीए बन चुका है। Type I in the chat box. आप लोग प्रॉमिस करते हैं कितने लोग की टेस्टिमोनियल मैं प्रतिदिन एक तो जरूर बनाऊँगा। इतने सारे लोगों को आपने बेनिफिट दिया दोस्तों, अगर आप टेस्टिमोनियल वीडियो नहीं बनाएँगे उनका कोई फायदा नहीं होने वाला है, लोग जान ही नहीं पाएँगे। मैं जब अपने ट्रेनिंग प्रोग्राम में जाता हूं, कितने सारे लोग कितनी सारी बातें कहते हैं कि सर मैंने इसको ठीक किया, मैंने इसको ठीक किया, मैंने इस, इस तरह का पेशेंट था जो यहां से रिटर्न था उसको ठीक कर दिया, ये वेलोर गया था उसको ठीक कर दिया, इतने बड़े हॉस्पिटल का पेशेंट था उसको मैंने ठीक कर दिया। अरे भाई सबको ठीक किया, अच्छी बात है, लेकिन उसका टेस्टिमोनियल कहाँ है? विदाउट टेस्टिमोनियल वो जीरो है, टेस्टिमोनियल नहीं, रिजल्ट नहीं। वो सिर्फ आप जानते हैं और वो कस्टमर जानता है कि वो ठीक हुआ, बाकी दुनिया कैसे जानेगी? वो टेस्टिमोनियल से जानेगी दोस्तों। इसीलिए मैं आप सभी से प्रॉमिस करता हूं, आपने जिन लोगों को ठीक किया है आप उनके पास जाइए और ऑब्वियसली अगर आपने उनको ठीक किया होगा कीवा के प्रोडक्ट से, वो दिल खोल कर एक टेस्टिमोनियल देंगे। उनको रिकॉर्ड करिए और रिकॉर्ड करने के बाद अंतिम सेंटेंस में बोलता हूं अब आपको क्या करना है। रिकॉर्ड करने के बाद हमारे कस्टमर सर्विस जो एग्जीक्यूटिव्स है, कीवा काइपो इंडस्ट्रीज के कस्टमर सर्विस जो एग्जीक्यूटिव है उनके पास भेज दीजिए आप, या अपने टीम के जो चेयरमैन है, जो लीडर है, उनके पास भी आप भेज सकते हैं। मैं वैसे डायरेक्ट आपको नंबर दे रहा हूं, आप इन लोगों के पास भी डायरेक्टली भेज सकते हैं। राहुल जी का नंबर मैं दे रहा हूं, प्रकाश जी का नंबर दे रहा हूं, नीरज जी का नंबर दे रहा हूं और चंदन जी का नंबर दे रहा हूं। आपके सामने स्क्रीन पर है, चाहिए तो स्क्रीनशॉट ले लीजिए, नंबर नोट कर लीजिए दोस्तों। इन लोगों को भेज दीजिए अपने टेस्टिमोनियल वीडियो। आप पाएँगे कि हम लोगों का जो फेसबुक पेज है, कीवा इंडस्ट्री का जो फेसबुक पेज है, दिल से कीवा, उस पेज पर आपको एक दो दिन के अंदर ये वीडियो मिल जाएगा दोस्तों। और जब आपको ये वीडियो मिल जाएगा, सोचिए आप हो सकता है मध्य प्रदेश में हो लेकिन आपका वीडियो पूरे ऑल ओवर इंडिया में घूमेगा। हो सकता है आप बिहार से हो लेकिन आपका वीडियो पूरा विश्व, पूरा इंडिया देखेगा दोस्तों। हो सकता है आप यूपी से हैं, हो सकता है आप बंगाल से हैं, आप इंडिया के किसी भी पार्ट में रहेंगे लेकिन आपका वीडियो ऑल ओवर इंडिया में सर्कुलेट करेगा। जो कीवा में है वो भी देखेगा, जो कीवा में नहीं है वो भी देखेगा दोस्तों। आज मैंने इसी तीन पीडीएस के ऊपर मैंने बात की, होपफुली आपने ये नोट कर लिया दोस्तों। और इसके साथ ही आज का ये सेशन का मैं समापन करता हूं दोस्तों। होपफुली आज हम लोगों ने जिन बातों के ऊपर डिस्कशन करा, मुझे 100 परसेंट भरोसा है दोस्तों कि अगर दो, पहले तो मैंने दो सक्सेस सूत्रा दिया। पहला get out of motivation trap motivation के आधार पर आपका बिज़नेस नहीं होना चाहिए। मोटिवेशन पर डिपेंडेंट आपका बिज़नेस नहीं होना चाहिए। पॉइंट नंबर वन आपको पीडीए बना लेना है। जब आप पीडीए बना लेंगे कि मेरे को प्राइमरी डेली एक्शन है, मेरा तबीयत खराब होगा, फिर भी ये काम करेंगे। जो हो जाए, दुनिया इधर की इधर हो जाए, मेरे को ये काम करना ही करना है, मुझे कोई रोक नहीं सकता। अगर आपके मन में ये डिटर्मिनेशन आ गया मोटिवेटेड हो ना हो, आप वो काम को करेंगे दोस्तों। और अगर ये तीन काम आपने कर लिया ना, आपकी ज़िंदगी बदलने वाले 2022 में, जो मुझे यहाँ सुन रहा है, जो मुझे देख रहा है, मैं आपसे बात करूँ दोस्तों, आप चेयरमैन बैठे हुए हैं। यू आर ए चेयरमैन कोई रोक नहीं सकता, लेकिन ये तीन काम करना पड़ेगा। फिर मैं कहूँ, ये इतना आसान नहीं होगा, ऐसा हो सकता है दोस्तों, आप करना शुरू करेंगे दो चार दिन के बाद फिर आप नहीं करेंगे। इसका मतलब आपका बिज़नेस भी मोटिवेशन डिमोटिवेशन में चल रहा है, फिर सफल नहीं हो पाएँगे राइट तो याद रखिए, इसको पीडीएफ बना लीजिए, चाहे कोई भी सिचुएशन हो जाए, इसको करेंगे करेंगे राइट आज का ये सेशन, ये वेबिनार कैसा लगा दोस्तों, ज़रूर से कमेंट बॉक्स में लिखकर बताइएगा। और ये सेशन खत्म होने के बाद सबसे पहला काम आपको क्या करना है, आपको कीवा काइपो इंडस्ट्रीज़ के फेसबुक पेज पर जाना है और वहाँ पर इस सेशन का जो लिंक है, उस लिंक को सारे व्हाट्सएप ग्रुप में, अपने वॉल पर हर जगह पोस्ट कर देना दोस्तों। क्यों? क्योंकि बहुत सारे लोग जो आज के इस सेशन में, लाइव सेशन में नहीं आ पाए दोस्तों, किसी कारणवश उनको ये वीडियो मिल सके और ये स्ट्रैटेजी मिल सके। थ्री पीडीएस जो मैंने दिया है, ये थ्री पीडीएस मिल सके दोस्तों। और याद रखिएगा, सिर्फ़ सुनना नहीं है, ये तीन टास्क मैंने जो दिया है या थ्री पीडीएस जो मैंने दिया है दोस्तों, इसको आपको करते चले जाना है। मैं बहुत जल्दी नेक्स्ट वीडियो लेकर आऊँगा, नेक्स्ट लाइव सेशन लेकर आऊँगा। दो चीज़ें बाकी हैं, तीन पीडीएस पहला मैंने बोला था डेमोन्स्ट्रेशन, दूसरा मैंने बोला था प्रेजेंटेशन, तीसरा मैंने बोला था टेस्टिमोनियल। टेस्टिमोनियल का तरीका मैंने बता दिया, दो वीडियो और लेकर आऊँगा। एक मैं आपको बताऊँगा डेमोन्स्ट्रेशन कैसे करना है, step by step by step by step कैसे डेमोन्स्ट्रेशन करना है मैं आपको बताऊँगा। साथ साथ में मैं आपको बताऊँगा दोस्तों कि किस तरह से उसका प्रेजेंटेशन करना है, क्या आपको बोलना है जिसे कोई आदमी ना कर ही ना सके, राइट। लेकिन इसके लिए क्या करना पड़ेगा, आपको ज्यादा से ज्यादा नंबर में ये सेशन को अटेंड करना पड़ेगा दोस्तों। बहुत जल्दी मैं वो सेशन लेकर आऊँगा। आज के इस सेशन में ज्वाइन होने के लिए आप सभी लोगों को दिल से बहुत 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 शुक्रिया दोस्तों। आप अपना ख्याल रखिए, अपने परिवार का खूब अच्छे से ख्याल रखिए दोस्तों, और केएमडी को ऐसे यूज करिए जैसे केएमडी आपको चेयरमैन बनाने वाला है और हम और आप मिलकर कमाल करेंगे। इस प्रोडक्ट के बाद हम लोग दूसरे प्रोडक्ट की बात करेंगे, लेकिन अभी का फोकस केएमडी है। Alright, so thank you so very much my dear friend, thank you so very much. Wish you all the very best. Good luck and God bless to you. Jai Jai Keva and Dil Se Keva, Dil Se Keva, my dear friends. All the best. Take care. Good luck and have a wonderful day.